हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी हलो जय हिंद आप सभी को भाई मैं विनित्वरी फैकल्टी को अब सी सेट आप का स्वागत करता हूँ Study IQ IAS हिंदी पे एक बार सभी लोग बता दिए कैसे हैं आप सभी और मैं आप लोग वो बता दो कि जो अभी हम ले Study IQ के इस चैनल पे हम लोग ने 10 मिनिट की एक सिरिज लेके हम लोग चल रहे हैं उसमें बहुत सारे ऐसे concept में उठाता हूं कि जो important होते हैं UPSC के सी सेट के point of view से और या जो आ चुके हैं या जिनकी आने के उमीद है उसी कड़ी में 10 मिनिट वाली सीरिज में मैं आज कुछ blood relation के questions कराने वाला हूं जो आपके previous year में आ चुके हैं यह हमारा 2023 का question आपके board पे दिख रहा होगा और मैं आपको बता दूं कि blood relation का जो basics concept था वह मैंने आपको कराया था इसी चैनल पर करा है आप जाके देख सकते हैं playlist बनी हुई है या आप वीडियो के स्क्रोल करेंगे तो वहां पर दिख जाएगा आपको तो फिलाल इस question पर विचार किजिए निमलिखिन पर विचार यह question है हमारे सामने और यह 2023 का UPSC 2023 का question है बड़ा प्यारा से question है अब देखे इस question में मैं फिर से बता दूं कि basics के लिए मैं पढ़ा चुका है एक बार उस वीडियो को देखिए फिर उसके बास से इसको करिएगा फिलाल इसको देख लीजिए फिर जाके वहां basics कर लीजिए समझ में आ जाएगा आपको मैं इतना guarantee ले रहा हूं तो देखे कह रहा है कि किसी परिवार में पांच सदस्य है A B C D E है अब दे रहा है प्रशन E का B से क्या संबंद है अब ऐसे questions आते हैं तो थोड़ा सा tricky होते हैं दो तरीके से किये जा सकते हैं इस question को family tree तो बनाते हैं य कोड़ी अच्छी है आप सोच पाते हैं चीजों को तो आप बिना पेन उठाए भी इस question का answer दे सकते हैं हलांकि question का format एक बार देख लिए आप कह रहा कि निमलिखित पर विचार कीजिए थोड़ा सा मैं इसे बड़ा कर देता हूं आप अगर कहेंगे तो इसे मैं थोड़ा स निमलिखित पर विचार कीजिए अब कह रहा है कि किसी परिवार में पांस सदस्य प्रशन दे रखा था एक अभी से क्या संबन्द है अब इसमें कई सारे कथन दियें चार कथन दियें अब देखिए अगर ध्यान से देखेंगे तो पहला option दे रखा है कि जो प्रशन दिया चार उत्तर देने के लिए परेयौत है मतलब हीन देखिए अगले पेज़ू आगले कर लेंगे अगले मेरे बर सेंडिंग डिसेंडिंग में भी पूछ सकता है यूप से तो बाते ध्यान रखिए एक बार मैं इनको करना बताता हूं कि कैसे आप फैमिली ट्री बना सकते हैं देखो तो अगर आपको ऐसे कोशन समझ में ना है न कि कितने कथन इस्तेमाल करना है तो सबसे पहले आप ऐसा करो कि option wise इसको solve करो किया मैं कह रहा हूं कि इसको option के through solve करना इस्टार्ट करिए option के through solve करने का मतलब पता है क्या हो है यह पहला option उठाइए माल लीजिए कि पहले option के according family tree बना लीजिए पहला option कह रहा है कि कथन एक कथन दो कथन तीन प्रशन का उत्तर देने के लिए प्रयाप्त है तो हम भी कर लेंगे कथन एक कथन दो कथन तीन कथन एक मतलब इन तीनों का ही यूज करेंगे तो पहला कथन कह रहा है कि A B की विवाहित दंपती है और B एक लिए पता है एस्वेंण कोई हो सकता है उसके बाद से बोला गयाया है कि D है D पिता है किसका सी का ठीक है तो इसमें ना तो D न तो सी कैक है तो हमें अलग से पाधिगा ीपीट से मैं देख लेता हूं यहां पर, D पिता है किसका, पिता है C का, यह दूसरा कथन हो गया, आप उसके बाद से तीसरे कथन को यूज करने को बोला है, पुट्र है D का, ये खुला है, ऐसा मैंने family tree बनाने को बोला था, पहला option कह रहा है कि इन यहीं तीनों का यूज करके हम कोशन का आंसर बता सकते हैं और कोशन पूछा एक बी से क्या संबंद है इक यहां पर बी यहां इन दोनों को रिलेट करने के लिए कुछ बोला ही नहीं उसने कोई लिंक अप ही नहीं है इन दोनों का आपस में रिलेट कर तो सिंपल उससे भी साधाराण में तरीका बता हूंगा आपको सोच के भी बता सकते होगे तो हमारा पहला option गलत हो गया पहले option के दो और कथन 4 का प्रियोक करें तो हम भी कर रहे हैं कथन एक कथन 3 और कथन 4 का दो नहीं 3 है कथन 1 कह रहा है कि एक बी विवाही दम पति हैं मतलब अब उसके बास से कह रहा कि A और C बहने हैं अगला कौन सा कथन है हमें यूज करना है कथन 4 लेकिन तबी में इससे और इसका सब ये भी नहीं होगा अब इसके बाद कर देख है इस बाद करने हैं सभी चार ऑच कर प्रश्न का उत्तर देने के लिए प्रयाप्ते हैं अब चारो में कह रहा है कि चारों का सुरू से यूज करने ये वी वाही दम पति हमने कर लिया और भी कि इभी वहाई दंपती है ठीक है में फिर उसके बाद से कहरा है कि डि पिता है सी अगैने सीका कर लिया कि उसके पाँस कहरा है इपूत्र है इपूत्र हे डी का इपूत्र रह किसका डी का, ये पुतर है डी का now, हो गया, अब उसके पासे, तीन इस टेटिमेट हो गए, अगला हो गए, अगला हो गए, इसको मतलब के इसको अइसको यहां लेंगे, ये इसकी …… बहन हो गई, आ बथा औस और ढये है fc से बमलत में रहे ऐंगे, बताओ, ऑगे से इसको ग्यान जब D आ गया, उसके बाद से E, D के जस्ट नीचे है, तो मतलब E यहां पर आ जाएगा थोड़ा से इसको काम करते है, इसको मैं थोड़ा से सिफ्ट करता हूँ, ठीक है, ओके, इसको मैं सिफ्ट कर लेता हूँ, अब यह देखिए, इसके जस्ट नीचे आ जाएगा, देखो, यहां D के नीचे E है C है, तो C तो पहले से आ गया, और यहां पे E आ गया, मतलब हमने चारों statement, यूज किया, और यहां से यहां तक आ गया, अब इसमें हम आराम से बता सकते हैं, पुछा की E का B से क्या सम्भनें, तो E का सम्भने किसका B से पूछा है, बड़े आराम से बता सकते हैं ए का बी से संबन्ध हम बता सकते हैं अच्छा यह हसबेर्ड हो गया तो यह जंडरın एक तो इकशा संबन्ध हम बता लेंगे बिलकुल बता लेंगे कौन किस का क्या लगएगा यह नहीं पुछा है किटने इस प्रश्न का उत्तर के रहापत हैं कौन-कौन से ऊके इस तरीके से कर लेंगे ऐस में ऐसा प्रश्थ नहीं कर सकते तो देखो इसका सबसे एक simple तरीका और बताता हूँ कि आपको figure ना बनाना पड़े, option से चेक नहीं करना पड़े और असानी से आप इसका answer बता सकते हो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ एक तरीका सबसे unique method मैं आपको बताने जा रहा हूँ ठीक है? किसी परिवार में पांच सदस्य हैं A, B, C, D, E कह रहा है E का B से क्या समद्ध ऐसा पूछा है? तो हमें E की तरफ E का समद्ध पूछा है तो B से E की तरफ जाना है मतलब E के बारे में बताना पहली बात समझना क्या मैं कह रहा हूँ पुरुस होगा तभी बता पाएंगे या इस तरी होगा तभी तो बता सकते हैं अगर मा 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 मी चाचा चाची पुरुस इस तरी का तो डिफरेंस होना चीए तो दो बाते हमें ध्यान रखना है कि B से E तक जाना है क्योंकि E का रिष्टा पूछा गया है और E का gender clear होना चाहिए question के उससे अगर कभी-कभी होता है कि E का gender clear नहीं हो पाता है हम पहुंच तो जाते हैं लेकिन E का gender clear नहीं होता है फिर समस्य होती है सबसे पहले पहुंचते हैं B से एक तरफ अब B को ढूंड़िए और E को ढूंड़िए पूरे statement में B किस statement में तो B यहां पे है तो B से A गया है और E धुंड़िये E कहां पे तो E यहां पे है तो E से हम D को relate कर सकते हैं E D एक दूसरे से relate है B और A एक दूसरे से related है है कि नहीं अब जब यह आपस में related है मेरे भाई अब उसके पास से देखिए यह तो आपस में हो गया तो और बताव बात समझे, तो इसकी हम निकाल लेटावा, पिर अब क्या है? यह कह रहा है कि D को C relate कर रहा है और फिर यहाँ पर यहाँ पर देखिए A को relate कर रहा है C कर रहा है मतलब C common हो गया दोनों में इसका मतलब देखो A से C जाएंगे C से D जाएंगे और D से हम E आ जाएंगे देखो A से B जाएंगे A से B जाएंगे यह जैंगे पर उसके पांस है तब पाँंगे गिलेंगे तभी उत्तरि देपाएंगे लेकिन उत्तर देने पहले और देखिए इतने से लें कभी सब्सक्राइब आनसर नहीं दे पाएर कि तो हम क्या करते इसमें जेंडर भी क्लेर करना तो जेंडर कैसे भाई भी ना फैमिली ट्री बनाए क्लियर कर सकते हैं देखो ध्यान से पढ़ेंगे तो यहां को देखिए का कहां पर दे रखा इसका कह रहा है कि पूत्र है डी का मतलब यहां जेंडर क्लियर हो गया और यहां से हम वहां तक पहुंच भी जा रहे हैं चारो का यूज करके ध्यान से देखेंगे और मैंने बड़ी अच्छी टेक्निक आपको बताई एक और कोशन करते हैं यह वाला यह हो गया तो इसका अंसर था चारो देने के लिए प्रयापत है यह हमारा 2022 का कोशन था और UPSC के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी कोशन को हटाया गया इतिहास में पहली बार हुआ था यूपीसी के इस कोशन को एक बार ध्यान से देखेंगे हैं कहरा पी क्यू आर एस्टी और यू एक परिवार के 6 सदस्य हैं क्यू का पती पतनी अब देखो यह गूगल ट्रांसलेट किया जाता है यह ट्रांसलेशन में यूपीसी मतलब इस दूसरे के दमपती दमपती मतलब यहां पत्नी पत्नी से पती पत्नी से प्लेस कर दिया कोई बात नहीं कहरा टी की माता यू है यह 2022 का कोशन है फिर कहरा यू की पुत्री एस है फिर पी की पुत्री टी है और आर का पुत्र पी है इस परिवार में दो दमपती है तो तो नि किनका जेंडर पता नहीं है जेकिन है अब उसके बाद से आगे आते हैं कहारा कि इसके बाद से statement यह वाला हो गया है अगला statement हो गया फिर आर का पुत्र पी है यह अगला statement हो गया तो q की पती पतनी आर है यह हो गया ट की माता यू यहां पर नहीं है यू नहीं है चलो इसको अभी कुछ दर के लिए हाँ से उल्टा जाएंगे कि फिर पे की पुत्रिति है यह फिर हो गया फिर कह रहा है यू की पुत्री एस है यू की पुत्री एस है चलो यह नहीं पता चल पा रहा है यहां पर देखिए इसको भी स्किप करते हैं थोड़ देख लिए फिर कह रहा टी की माता यू है अब टी की माता यू है इसकी माता यू है तो यह already इसकी बेटी है तो इस पुत्री है इसकी भी पुत्री होगी तो ऐसे कर लेंगे यह इसका भी होगा संतान अब हो गया परिवार में दो दमपति यह दमपति यह दमपति लेकिन अभी किसी भी स्टेटमेंट से मुझे यह समझ में नहीं के qr कौन-kौन है ठीक है क्यूंवार हस्वेंड है ये confused बना रहा ऑप्षन में रखा टी कि नना या antena प्षबूच के दादा ये नना क्यूं इसका मतलब मेरे भाई ये भी और ये भी डोनों के दोनों धोनों हो- buttons ऐ मतलब मैउब किसी का ऐडनिफाई नहीं कर पाएंगे फिर Kevin हमें पता नहीं हो पाएंगा नहीं होगा मतलब यह भी विबद्छ उपर गे तीनों और सन्डा इसमें हो सकते हैं लेगिन तीनों दे धियें इसलिए किसी को भी नहीं sick कर पाएंगे के हो सकते हैं लास्ट दे रखा कि क्यों की प्रपोत्र ती एक प्रोरब Stream की बात हो रहे ह तो इसका मतलब एक बात तो समझ में आगी मेरे भाई कि ये तीन जनरेशन की बात हो रही है लेकिन इसमें चोथे जनरेशन तो ये तो कैसे भी करके नहीं होगा ये तो ऐसे भी नहीं होगा अब ये तीनों उपर हो सकते थे यह तीनों कोई भी आंसर हो जाता की तो यह दो बिच के दो न दिये टेए इसकी बकवाश दइजा होता अगर यहीं होता टी की दादा नाना क्यों है तो हमारा आराम से हो जाता टी के दादा नाना मतलब यह दादा माल लेते हैं बेस्ट एप्रोप्रेट आंसर देख लेते हैं अगर इस टाइप का कनफ्यूजन नहोता ना यह भी हो सकता यह भी हो सकता यह भी हो सकता बस जेंडर तो अगर ऐसा नहों तो हम अगर मालों कुछ बकवास सा दे रखाव इससे होई जैसे इस यह लिए कोई निए और यह उपर वाला उप्शन सही हो जाता ठीक है उपर वाला option हमारा सही हो जाता बिलकुल तो ध्यान से आप लोग करेंगे देखेंगे तो चीजे समझ में आ जाएंगे फिलहाल ऐसे ही classes में लेके आता रहूंगा और यह important बाते बता दी मैंने कुछ और सबसे जरूरी बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि study IQ की तरफ से आप सभी को हो लिकिए फिर से हारदिक सुब काम ना है होली special batch का यह देखिए होली special batch का बेस्ट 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 है और यह समझे discounted price पर यह बैच अवेलेबल है मेरे हिसाब से इस सेशन में नहीं मिला मतलब के लिए मैं बोल रहा हूं यह बात के लिए इस से कम प्राइस पर बैच अब यह देखिए यह इतने कम प्राइस पर बैच अवेलेबल है और प्रलेम सेंट्रविव तक का बैच है आपको सेशन करने के लिए वी टी लाइब कोड्य करेंगे यह जादा सजाधा discount मिल जाएगा इतना discount मिल जाएगा तो आपको यह बैच यह जैसे ही कोड अपलाई करेंगे प्राइस बहुत जादा दिखा रहा होगा लेकिन जैसरी कोड़ अपलाई करेंगे 21,999 में यह बैच मिल जाएगा आपको ठीक है लेकिन सबसे जरूरी बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह डेट आप ध्यान रखिएगा 26 मार्च को के लिए आप लोग को एक तरीके से को कि गिफ्ट है हमारी तरफ से इस बैच में सीशेट इंक्लूड है बार बार मैं कहा रहा हूं सीशेट अलग से लेने की जोड़ने प्री से इंटर्व्यू तक के जितने होते हैं चरण सब इसमें इंक्लूड है होते हैं बाइलिंग्वल इंग्लिस में मिल जाएगा आपको अप्लिकेशन पर जाएंगा आपको दिख जाएगा वीटी लाइब को यूज क्या करें ठीक है यह हिंदी में बाकि मोर इंफॉर्मेशन के लिए आप अपको यह बैच दिख जाएगा वहां पे पीडिये फॉर्म में बहुत सारी कुछ अपना जैसे भी हो आप से रीच आउर किया सकता है वैसे आप बस कमेंट कर देजिएगा कि मुझे बैच लेना तो उसी साब सभी आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी बहुत सारी उसके बाद या तो मेरे को मेरे को आप इमेल कर सकते हैं मेरे से भी इंफॉर्मेशन आप सी सेट का सेपरेड बैच अगर लेना चाहते हैं तो देखिए पहले यह 4999 मिलता था अब 2499 में यह बैच अवेलबल है बहतरीन बैच है वी टी लाइब कोड यूज करेंगे तो आपको यह डिसकाउंट मिल जाएगा यह डिसकाउंट जादा ज्यादा डिसकाउंट मिल 21 मार्च 2024 से स्टार्ट है बैच और इंडेशन हुई है लेकिन सांदार बैच चला और सबसे बड़ी बात मैं बता दूं यह 26 मार्च तक ही वैली डीटी है 26 मार्च तक ही आप इसे ले सकते हो उसके बाद फिर आप पर्चेज करना चाहेंगे तो अल्रेडी प्राइस बढ़ कोई भी मेरे से इनफॉर्मेशन चाहते हैं अगर कुछ भी पूछना चाहते हैं डाउट्स वगरा हो कुछ भी हो तो आप मेरे को यहां पर मेल कर सकते हैं विनिट दौट तिवारी एड़ेट इस्टडी आईक्यू डॉट कॉम पे आप मैं आपको रिच आउड कर लोंगा क कोई भी समस्य वे इन्कॉरी हो या कुछ पूछना आओ बैच के बारे में या आपको डाउट भी हो नो प्रश्न में वो भी पूछ सकते मेरा टेलिग्राम चैनल इविनिति वारी में सिस्से भी जूड़ जाईए बहुत सारी चीजे यहां भी मिलेंगी आपको ठीक है अभ